मुझे इस बात का सघ्यान नहीं है क्योंकि मैं च्छेत्र में हूँ और पहले भी मिली एंक और अभी भी मिल रही है तो इसमें कोई रोक टोक तो है नहीं कोई भी किसी से भी मिल सकता है मैं समझती हूँ कि समाजवादी पार्टी बहुत मजबूती से मेंपूरी लड़ रही है और लोगों का सहयोग, प्यार और साथ मिल रहा है जी डी यू ने बड़ा अजीब सा बयान दिया है चुछाए उन्हों ने कहा है कि कोई एक क्रिक्टी आया था और मेरे काराले में एक लिफापा दे गया था और जो हमने उस लिफापे को खोला तो 10 कुरोर का बॉड लिए यह तो जी डी यू का मामला है और जैसे कि जो भी लेकराइब को लेकर 1 पाद सक्सामने आनी चाहिए कि जो भाचपा सरकार जो headed जो भी पार्टी चन्ंदा लिया हैज लेकर बॉडफ obtained का सिस्टम लेके कहान आ था सबसे पहले सबद नहीं pacs tv भात का बठारी कि कि स्था णकता अ आ ऱ मांगे इन था पर मैं क्या बोलू इसमें तो बतलब एसी बात कैसे हो सकते हैं एक अपने इंटर्वूम कहा भी है कि इस जीतेगी तो समाजवादी पाट भी तो कभी कभी जो अंदर का जो अनुभाव होता है वो जबान पे आ जाता है तो मैं समझते जो बात नहीं बोलना चाहते थे वो बोल ग इवियम में लोगों में बहुत असमंजस है बहुत सारे लोग लगातार बीते चुनाव में बात बूलता है हमने वोट तो इस पार्टी को दिया लेकिन हमारा वोट निकला नहीं है तो एक तरह की क्लारिटी होनी चाहिए भलाई इवियम सही हो तो भी लोग चाहते हैं वापस लोग बालक पेपर वे गाए हैं क्योंकि लोग के मन में कहीं ना कहीं एक शंका का भाव है कि इवियम में बोट डालने पे जिनको हम वोट डालते उनको वोट नहीं मिलता है में कनोट जी समय ले रहे हैं कुछ विरोधी पार्टियां तो कोई जरूर इसमें उनके मन में किसी तरह की शंका होगी इस वज़े से इतना समय लिया जा रहा है सब्सक्राइब करें का अगर इसी तरह का इंटरफेरेंस रहेगा तो बहुत सारी चीजें जो है वो लाइन पर आएंगी जो अभी सब विवस्ता दिख रही है हर एक स्टेप में मैं समझती हूं कि सुप्रिंग कोर्ट जिस तरह का में मेर वाला चुनाव भी हुआता पंजाब का अगर सुप्रीम कोड इंटरफेर नहीं करता तो हमारे जानने वाले बीजेपी के बहुत साहे सांसद हैं उन्होंने का ता जीते तो हम ही है मेर क्या चुनाव तो इस तरग से गलत तरीके से चुनाव जीतना सही बात नहीं है एक लोगता अंटरे तो